The product of two consecutive positive integers is 306. We needed to find the integers. अब देखो कंसेक्यूटिव का मतलब होता है बॉस लगातार आने वाले नंबर। जैसे एक के बाद क्या आता है, दो के बाद, तो ऐसे चलता जाता है, तो इसी को बोलते हैं कंसेक्यूटिव। तो मैं लेट करूंगा, आपको दो कंसेक्यूटिव नंबर देने हैं। देखो मैंने लेट कर लिया, सेकंड है वर्ड प्रॉब्लम, तो मैंने कहा let the, let the first consecutive integer be x. अगर पहला x है तो x से अगला वाला एक ही ज्यादा होगा ना, जैसे गिनती में भी तुम गिन रहे थे। तो सेकंड कंसेक्यूटिव integers बी, तो x प्लस वन, इससे एक ज्यादा हो जाएगा। जैसे मैंने बोला एक, फिर एक से एक ज्यादा कर दिया तो एक प्लस एक, फिर एक और आगे कर दिया तो एक प्लस दो, तो दो गिनती बनने जाएगी एक दो तीन, बन गई ना गिनतियां। इसी को बोलते हैं कंसेक्यूटिव नंबर। समझ में आ रहा है? हाँ, तो अब ये मैंने नंबर ले, दो ही नंबर बोले थे, तो x, x प्लस वन, अगर तीन नंबर बोलता तो x प्लस टू भी हो जाता, लेकिन अगर तीन नंबर बोलता तो इक्वेशन क्यूबिक बनने लग जाती। बात समझ में आ गई? हाँ, क्योंकि डाटा हमारे को प्रोडक्ट का गिवन कर रहा है इसलिए बोल रहा हूं। अब ये आपका बन गया एक नंबर कंसेक्यूटिव फर्स्ट, ये सेकंड नंबर बन गया। आपको बोला गया है कि दोनों नंबरों का प्रोडक्ट, देखो आ गया, तभी मैं बोल रहा था एक क्यूबिक बन जाती है अगर प्रोडक्ट करवाएंगे तो। तो दोनों नंबरों का प्रोडक्ट, पहला नंबर और दूसरा नंबर का प्रोडक्ट, प्रोडक्ट का मतलब होता है मल्टीप्लाई करवाना, और दोनों का प्रोडक्ट गिवन कर रखा है थ्री जीरो सिक्स। बोलो कोई डाउट? अब इसको इंटू कराओ तो x को x से करवाओगे तो आएगा एक्स स्क्वायर, x को वन से करवाओगे तो आएगा x बन जाए x, और थ्री जीरो सिक्स। बोलो कोई डाउट? इसको अंदर लेकर आओगे तो ये माइनस हो जाएगा, तो x square plus x minus का three zero six equal to zero. बोलो कोई दिक्कत? अब वही बन गई क्वेश्चन, quadratic इक्वेशन बन गई, ये आपका आंसर होगा, लेकिन अपन को दोनों नंबर फाइंड करने हैं। अब मैंने कहा तोड़ने का तरीका क्या होता है, आगे वाले को पीछे से इंटू कराओगे तो आपका थ्री जीरो सिक्स ही आएगा, क्योंकि आगे कोई नंबर ही नहीं है। अब इसके फैक्टर ऐसे तोड़ो कि आंसर एक आना चाहिए दोबारा। चलो तोड़ो, तो तीन से काटा मैंने, तीन एकम तीन, जीरो, तीन दूनी छह, दो से काटा दो पंजे दस, दो एकम दो, सत्रह से काटा सत्रह दिया इक्यावन, तीन से काटा तीन एकम तीन, कोई दिक्कत? अब आप देखो मैंने कहा ऐसा फैक्टर अरेंज करना है कि ये आना चाहिए, तो मैंने बोला आओ भाई तीन तिया नौ और नौ दूनी अठारह, आगे अठारह और सत्रह, अठारह में सत्रह जाएंगे तो कितना बचेगा? गुड। अब आपका वन बच गया और इनको इंटू कराओगे तो आपका तीन सौ छह आएगा, इंटू करा के चेक कर लेना, तो क्या बन जाएगा देखो रिजल्ट। आगे वाले को ऐसे ही लिखा अठारह एक्स, क्योंकि बड़े के आगे प्लस का निशान चाहिए, प्लस के आगे अठारह का एक्स माइनस सत्रह एक्स इक्वल में तीन सौ छह, सॉरी माइनस का तीन सौ छह इक्वल टू जीरो, कोई दिक्कत?
अब कॉमन ले लो, यहाँ पर से कॉमन आ रहा है एक्स, तो एक्स कॉमन ले लिया, एक्स प्लस अठारह। यहाँ से कॉमन ले लिया मैंने माइनस का सत्रह, तो यहाँ पर बचेगा एक्स प्लस अठारह। जब भी कॉमन निकालो इंटू करा के चेक करो, देखो एक्स को एक्स से कराएँगे एक्स स्क्वायर, एक्स को अठारह से कराएँगे अठारह एक्स, सत्रह को इससे कराएँगे माइनस का सत्रह एक्स, और माइनस प्लस माइनस सत्रह को अठारह से कराओगे तो देखो सत्रह को अठारह से कराओगे तो कितना आएगा तीन सौ छह। कोई दिक्कत बताइए? ये वाला एक्स प्लस एटीन भाई कॉमन लिया है ना मैंने, यहाँ से एक्स कॉमन लिया इन दोनों में से, तो एक्स कॉमन लिया, देखो इन दोनों से मैंने एक्स कॉमन लिया तो एक्स कॉमन लिया तो एक्स बचा और एटीन बचा। अब इन दोनों में से मैंने सेवनटीन कॉमन लिया तो एक्स प्लस एटीन बचा, फैक्टर बनते हैं ना। अब एक्स प्लस एटीन को कॉमन निकालो तो एक्स प्लस एटीन भी कॉमन निकाल लिया, तो यहाँ पर क्या बचा बॉस, एक्स माइनस सत्रह इक्वल टू जीरो। कोई दिक्कत? अब ये दो फैक्टर बनेंगे तो एक्स प्लस अठारह इक्वल टू जीरो एक और एक्स माइनस सत्रह इक्वल टू जीरो दूसरा वाला, तो ये प्लस का एटीन उधर जाएगा तो माइनस का एटीन, ये माइनस का सत्रह उधर जाएगा तो प्लस का सत्रह। अब क्वेश्चन पढ़ो, क्वेश्चन ने क्या बोला था, ये वाला नंबर नॉट पॉसिबल है। रीजन पूछो क्यों, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा हुआ है पॉजिटिव इंटीजर लेना है आपको, और पॉजिटिव इंटीजर आपके जो होते हैं वो जीरो से स्टार्ट होते हैं, प्लस के इन्फिनिटी तक जाते हैं। नेगेटिव नंबर यहाँ पर है इंटीजर्स, बोलो कोई दिक्कत? तो ये तो नंबर नेगेटिव आ रहा है ना, ये तो इस तरफ होगा, अपने को तो पॉजिटिव नंबर चाहिए थे, यस और नो? तो ये वाला नंबर नॉट पॉसिबल हो जाएगा। तो पहला आंसर जो आएगा आपका, पहला इंटीजर आपने जो माना है वो आ जाएगा एक्स की वैल्यू सत्रह, और सत्रह में एक जोड़ दोगे तो दूसरा हो जाएगा अठारह, और देखो है लगातार सत्रह के बाद अठारह ही आता है, बोलो। और आपको चेक करना है आपका आंसर ठीक है या नहीं, तो सत्रह को अठारह से इंटू कराना बोला था, दोनों का प्रोडक्ट जो दोनों आएँगे उनका प्रोडक्ट जो आना चाहिए वो तीन सौ छह आना चाहिए, इनको इंटू कराओगे तो आपका तीन सौ छह ही आएगा। बात समझ में आ रही है?